दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों मोदी जी की छाती छप्पन इंच की है, मैं कैसे थप्पड़ मार सकती हूँ, ममता बनर्जी का कहना। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बसीरहाट में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि मैं प्रधानमंत्री मोदी को कैसे थप्पड़ मार सकती हूं, उनका सीना तो छप्पन इंच का है। ममता ने कहा है कि मैंने कहीं ये नहीं कहा कि मैं आपको यानी मोदी को थप्पड़ मारूंगी, मैंने कहा था कि मैं लोकतंत्र का तमाचा जड़ूंगी, मैं आपको थप्पड़ क्यों मारूंगी? अगर मैंने आपको थप्पड़ मारा तो मेरा हाथ तो टूट जाएगा, इसीलिए मैं क्यों आपको मारूंगी? आपका सीना तो छप्पन इंच का है, मैं आपको थप्पड़ कैसे मार सकती हूं? जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ममता बनर्जी ने हाल ही में अपने इस सभा में कहा था कि वो प्रधानमंत्री मोदी के लोकतंत्र का थप्पड़ जरूर मारेगी। ममता बनर्जी के बयान पर जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा था कि अब दीदी उन्हें थप्पड़ मारना चाहती है। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी सभाओं में ममता बनर्जी के इस बयान का हवाला देकर के वोटरों को सहानुभूति हासिल करने की पूरी कोशिश की। इसी कड़ी में ममता बनर्जी ने आज दोबारा प्रधानमंत्री को जवाब दे दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, छठे चरण की उनसठ सीटों पर Votting जारी, दांव पर दिग्गजों की किस्मत, कई हस्तियों ने डाला वोट। जी हां दोस्तों, छह राज्यों और दिल्ली की सीटों सहित उनसठ लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है। इस उनसठ सीटों में उत्तर प्रदेश की चौदह, हरियाणा की दस, बिहार और मध्य प्रदेश की आठ, दिल्ली की सात और झारखंड की चार सीटें शामिल हैं। इस चरण में करीबन दस दशमलव एक सात करोड़ मतदाता मतदान के योग्य हैं, जो नौ सौ अस्सी उम्मीदवारों का किस्मत का फैसला करेंगे। इन्हीं उम्मीदवारों के साथ ही केंद्रीय मंत्री राधा मोहन सिंह, हर्षवर्धन सिंह राठौर और मेनका गांधी, सपा प्रमुख अखिलेश यादव, कांग्रेस नेताओं जैसे दिग्विजय सिंह, ज्योतिरादित्य सिंधिया का किस्मत का फैसला होगा। चुनाव आयोग ने चुनाव को सुचारू संचालन के लिए एक दशमलव एक तीन लाख से अधिक मतदान केंद्र बनाए हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि राष्ट्रपति भवन में रामनाथ कोविंद ने भी वोट डाला है। वहीं दिल्ली से खबर आ रही है कि दिल्ली में कई जगहों पर ईवीएम खराब होने की खबर आ रही है। कालाकाजी के बूथ नंबर संतानवे में ईवीएम खराब हुई है। वहीं चांदनी चौक में ईवीएम की खराब की खबर सामने आ रही है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पश्चिम बंगाल के झारग्राम में बीजेपी के बूथ अध्यक्ष की हत्या, ममता के पार्टी पर लगा आरोप। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव के छठे चरण के लिए आज मतदान हो रहा है, लेकिन पश्चिम बंगाल के झारग्राम में चुनाव शुरू होने से पहले ही बवाल हो गया है, जहां भारतीय जनता पार्टी ने अपने बूथ लेवल के अध्यक्ष की हत्या कर आरोप टीएमसी कार्यकर्ताओं पर लगाया है। आरोप है कि झारग्राम में राम सिंह का मर्डर किया गया है। हालांकि डॉक्टरों ने कहा है कि इस शख्स को मृत अवस्था में अस्पताल में लाया गया और उसके पेट पर निशान अभी तक नहीं मिला है। आपको बता दें कि शुरुआती जांच में आधार पर पुलिस का कहना है कि मीन सिंह पहले से बीमार था और उसके शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया था। झारग्राम जिले के चुरसोले गांव के गांव वालों ने देर रात को बीजेपी कार्यकर्ता का शव बरामद किया था। बीजेपी का आरोप है कि उसमें कार्यकर्ताओं को मारपीट करके हत्या कर दी गई। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में अभी तक हर चरण में बंगाल से हिंसा की खबर आ रही है, फिर चाहे वह कार्यकर्ता के बीच हाथापाई हो या फिर पोलिंग बूथ पर ही देसी बम से किया गया हमला हो। बंगाल में पांच चरण के दौरान हिंसा लगातार बढ़ती है, लेकिन हर पोलिंग बूथ पर प्रतिशत बहुत ज्यादा हो रहा है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है केजरीवाल का बिना नाम लिए मोदी सरकार पर हमला, कहा नफरत और जहर फैलाने वालों को वोट मत देना। जी हां दोस्तों, लोकतंत्र के सबसे बड़े महापर्व चुनाव में आज दिल्ली के छठे चरण के मतदान हो रहा है। इस दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के चीफ अरविंद केजरीवाल ने लोगों से नफरत और जहर फैलाने वालों को वोट नहीं देने की अपील की है। केजरीवाल ने वोटर से दिल्ली के विश्वास कार्यों की रोकने वाले को वोट नहीं देने की अपील की है। आप चीफ ने कहा है कि लोगों का वोट देश बदल सकता है। आदमी पार्टी के चीफ ने कहा है कि सुप्रभात दिल्ली, वोट डालने जरूर जाना, जिसने आपको काम के लिए आपको वोट देना, नफरत और जहर फैलाने वालों को और दिल्ली में काम रोकने वालों को वोट मत देना, आपका वोट देश बदल सकता है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि पांच चरणों का मतदान देश में खत्म हो चुका है। आज छठे चरण के दिल्ली में एक साथ सात सीटों पर मतदान हो रहा है। इसके साथ ही देश में आखिरी और सातवें चरण का मतदान उन्नीस मई को होना है। इस दिन उनसठ सीटों पर मतदान हो गए, इसकी गिनती तेईस मई को होनी है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है आईएसआई का सनसनीखेज दावा, भारत में स्थापित किया अपना प्रांत। जी हाँ दोस्तों, खूंखार आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट ने भारत में नई शाखा स्थापित करने का दावा किया है। आईएसआई की ओर से अपनी तरह से यह घोषणा पत्र 10 मई को आतंकवादी और सुरक्षा बलों के बीच झड़प के बाद की गई। खूंखार आतंकी समूह आईएसआईएस की समाचार एजेंसी अमाक के अनुसार नई शाखा का नाम अरबी, जी हाँ दोस्तों, जिसका नाम है विलाया ऑफ इंडिया, मतलब भारतीय प्रांत रखा गया है। जम्मू कश्मीर के एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने हालांकि इस दावे को खारिज कर दिया है। इस्लामिक चरमपंथियों का नजर रखने वाले आईएसआईएस के इंटेलिजेंट ग्रुप के निर्देशक रीता काट्ज ने कहा है कि आईएसआईएस ने अमसीपुरा में भारतीय बलों के साथ झड़पों पर दावा करने का नाम जिसका नाम बताया है हिंद प्रांत घोषित किया है। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि बेशक एक ऐसे क्षेत्र में एक ऐसा प्रांत की स्थापना जहां इसके वास्तविक नियंत्रण और कुछ नहीं है, बेवकूफ है, लेकिन इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। आईएसआईएस के शाखा के भौगोलिक नियंत्रण पर विस्तार की जानकारी अभी तक नहीं दी गई है। समूह द्वारा नई शाखा की घोषणा को पश्चिम एशिया में अपनी जमीन खिसकने के बाद वैश्विक स्तर पर अपने प्रभाव को बरकरार रखने की रणनीति के तौर पर देखा जा रहा है। इस तरह की रणनीति का जिक्र पिछले दिनों आईएसआईएस का प्रमुख अबू बकर अल बगदादी ने किया था। जी हां दोस्तों, आईएसआईएस के मैगजीन्स टेल टेलीग्राम के जरिए 10 मई को संक्षिप्त बयान में कहा गया है कि मशीन गनों से लैस इस्लामिक स्टेट के आतंकवादी कश्मीर के सोफिया जिले में अमसीपुरा गांव में भारतीय सुरक्षा बलों के साथ भिड़ गए थे, जिसमें से कई घायल हो गए और कई मारे भी गए। हालांकि बयान में यह भी उल्लेख नहीं किया गया है कि कथित झड़प कब हुई थी।
10 मई के मीडिया की खबरों के में कहा है कि कश्मीर के सोफिया ज़िले में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में एक आतंकी मारा गया है।
वो बता दें
कि अप्रैल में इराक और सीरिया के IS का खलीफा राज खत्म हो गया था, जब इस वक्त हज़ारों मील के इलाके में उसका शासन चलता था। इसके बाद बेखौफ लाए IS के आत्मघाती हमलों को तेज कर दिया। हाल ही में उसने श्रीलंका में कई जगह बम धमाकों की अंजाम दिया है, जिसमें से दो सौ तिरपन लोग मारे गए थे।
जी हाँ
दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बीजेपी ने एयर स्ट्राइक पर ट्वीट किया, पीएम का बयान फजीहत पर करना पड़ा डिलीट। जी हाँ दोस्तों, एएमआईएम के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने प्रधानमंत्री मोदी पर सीधा निशाना साधा। एक इंटरव्यू का ज़िक्र करते हुए ओवैसी ने कहा है कि प्रधानमंत्री जी, आप तो गजब के एक्सपर्ट हैं। सर, एक अनुरोध है कि आप अपने नाम के पीछे चौकीदार हटा दीजिए और एयर चीफ मार्शल और प्रधान लगा लीजिए। ओवैसी ने जैसे ही प्रधानमंत्री मोदी को घेरा, बीजेपी ने अपना ट्वीट हटा लिया। जी हां दोस्तों, असल में गुजरात बीजेपी के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंटरव्यू में एक टिप्पणी का दावा किया है, जिसमें ट्वीट करके कहा गया है कि एयर स्ट्राइक के दिन मौसम ठीक नहीं था। उस दिन विशेषज्ञों का मानना था कि एयर स्ट्राइक दूसरे दिन किया जाए, लेकिन मैंने उनसे सलाह दी कि वास्तव में बादल हमारी मदद करेंगे और हमारे लड़ाकू विमान रडार के नजर में नहीं आएँगे। इसी ट्वीट को रिट्वीट करते हुए ओवैसी ने कहा है कि सर, प्रधानमंत्री जी, आप तो गजब के सर, आपसे अनुरोध है कि आप अपने नाम से चौकीदार हटा लीजिए और एयर चीफ मार्शल और प्रधान रख लीजिए। आपकी आपकी बातों से रोज़गार, अर्थव्यवस्था, औद्योगिक विकास और कृषि संकट के अलावा हर बात का फॉर्मूला होता है। जारी रखिए मित्रों। इसके साथ बीजेपी गुजरात ने भी ट्वीट करके यह डिलीट कर दिया। जी हां दोस्तों, इसमें से प्रधानमंत्री मोदी ने उन्नीस सौ चौरासी में सिख दंगे विरोधी से भयंकर जनसंहार बताते पर ओवैसी ने प्रधानमंत्री मोदी को साल 2002 में गुजरात दंगों की याद दिलाई। हैदराबाद लोकसभा से सांसद ओवैसी ने मोदी से पूछा है कि वह गुजरात में क्या कहेंगे। ओवैसी ने ट्वीट करके कहा है कि श्रीमान, तो मुख्यमंत्री के तौर पर आपने कार्यकाल के दौरान 2002 में तो तबाही हुई थी और आप लोगों को बचाने में अपनी संवैधानिक शपथ को बचाने से नाकाम रहे थे। ओवैसी ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के सलाहकार सैम पित्रोदा के सिख दंगे विरोधी पर संबंधित बयान पर प्रधानमंत्री मोदी द्वारा उनकी निंदा किए जाने पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि इस दौरान उन्होंने सैम पित्रोदा के बयान की निंदा करने की वजह उल्टा प्रधानमंत्री मोदी से ही सवाल पूछ लिया है। मोदी सरकार पर हमला करते हुए कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा ने कहा था कि आप तो लगातार झूठ बोलते ही रहते हैं, पहले हमारे पर झूठ बोला, कल आप पर बोला। उन्नीस सौ चौरासी का मुद्दा क्या है आप बता दीजिए, आपने पांच साल में क्या किया, चौरासी में क्या हुआ तो क्या हुआ, उससे क्या है। सैम पित्रोदा के इस बयान पर सभी सियासत गरमाई हुई थी। पित्रोदा के बयान पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि कांग्रेस के बड़े नेता सैम पित्रोदा ने साफ कहा है कि उन्नीस सौ चौरासी का दंगा हुआ था और कांग्रेस के लिए जीवन का कोई मूल्य नहीं है। कांग्रेस के समय में हजारों लोगों का कत्लेआम हुआ था। दिल्ली में 2800 से ज्यादा लोगों की हत्या कर दी गई थी, लेकिन कांग्रेस से इसका कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। इसके बाद सैम पित्रोदा ने अपने बयान पर सफाई देते हुए कहा था कि मेरी हिंदी खराब है, मैं जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ, करना चाहता था बुरा हुआ, दिमाग में ट्रांसलेट नहीं हो पाया, मेरे बयान तो तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। लोकसभा चुनाव में काले धन के इस्तेमाल को रोकने का दावा भले ही किया जा रहा हो, लेकिन एक सच भी है कि चुनावी दौर में 2000 के नोटों की जमाखोरी पहले से कहीं अधिक बढ़ी है। इसका असर बैंकों की अर्थव्यवस्था पर पड़ा है। जी हां दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, कानपुर के कई करेंसी टेस्ट में 2000 के नोट का नाम मात्र बचे, यानी कि करेंसी न तो रिजर्व बैंक के पास है और न ही पब्लिक बैंकों के पास। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव की दस्तक के साथ ही करीबन एक साल में नोट की जमाखोरी चल रही है। इसका असर अब बैंकों पर दिखने लगा है। जी हां दोस्तों, कानपुर के करेंसी टेस्ट में बैलेंस शीट बताती है कि 2000 के नोट के संख्या कुल रकम की औसतन 20 फीसदी शेष है, जबकि भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से जारी कुल करेंसी में 2000 रुपए के नोटों का हिस्सा 50 प्रतिशत से अधिक है। जी हां दोस्तों, बैंकों के सूत्रों का कहना है कि 2000 के नोट बैंक, बाजार और एटीएम से लगातार कम होते जा रहे हैं। इसकी जगह पर 500, 200 के नोटों का भरपूर इस्तेमाल हो रहा है। 2000 के 80 फीसदी नोट लोगों की तिजोरियों में कैद है। इसे अघोषित रूप से बड़े लेन देन में इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन कानपुर में ही चुनाव से पकड़ी गई करीबन 4 करोड़ की नकदी इस्तेमाल इसका सबूत है। जो नहीं पकड़ी पा रही है वे काले धन के तौर पर इस्तेमाल हो रही है। नोटबंदी के 6 महीने बाद यानी अप्रैल से जून 2017 तक बैंकों में कैश की आवक 2000 के नोटों की संख्या 35 से 40 फीसदी रहती थी। नवंबर 2017 में यह घटकर 20 से 25 फीसदी हो गई। 2000 के नोट वापस लाने की स्थिति लाकर के ऐसी ही बनी रही है। मार्च 2018 में यह आवक 18 से लेकर के 20 फीसदी थी। इसके बाद से 2000 के नोटों की आवक एकदम थम गई। एक औसत 4 से 5 फीसदी नोटों की वापस आ रही है। हालांकि यह गंभीर है। आपको बता दें कि रिजर्व बैंक ने 2000 के नोटों की जमाखोरी रोकने में नाकाम रहा है। रिजर्व बैंक की अगस्त 2018 में आई एक रिपोर्ट केंद्र सरकार को भी कटघरे में खड़ा कर दिया। रिपोर्ट का आकलन करने का पता चलता है कि जिस मकसद से नोटबंदी का फैसला किया गया यह पूरी तरीके से सफल नहीं रहा। सबसे बड़ी नाकामी तो करेंसी की जमाखोरी को लेकर है। नोटबंदी के बाद भी करेंसी की जमाखोरी नहीं रुकी। यह स्थिति काले धन पर अंकुश लगाने की नाकाफी है। डिजिटल लेन देन बढ़ाने के बजाय कैश के लेन देन का चलन फिर से शुरू हो गया है। जी हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि जो भी वीडियो डले आप तक पहुंचती रहे।